परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह ने इसको लेकर आदेश जारी किए गए हैं। अब रात्रि 12 बजे के बाद सरकारी रोडवेज बस नहीं चलेंगी। सरकारी बसों का संचालन रात्रि 12 बजे के बाद नहीं हो सकेगा। तो मंत्री दयाशंकर सिंह की तरफ से ये निर्देश जारी किए गए हैं। UP के रोडवेज अधिकारियों को ये निर्देश मंत्री जी की तरफ से दिए गए हैं। दरअसल कोहरे के कारण लगातार सड़क हादसों को लेकर यह फैसला लिया गया है। जिस तरह से लगातार कोहरे के कारण जो सड़क हादसे हो रहे हैं, परिवहन विभाग अधिकारियों ने सभी स्टाफ को भी इसको लेकर निर्देश दिए हैं।
बस स्टैंड पर पहुंची है जहां पर रोडवेज बसें हैं। आज जो नया सरकार का जो फैसला आया है कि रात्रि 12 बजे के बाद सरकारी बसें नहीं चलेंगी। जहां अगर कोहरा पड़ता है तो बस को वहीं रोका जाएगा, पुलिस स्टेशन के पास रोका जाएगा, ताकि जो यात्रा जो कर रहे हैं यात्री वो सुरक्षित रहें। देख सकते हैं कि BHARat SAMACHar की टीम यहाँ पर इसके और लोगों से जानकारी करती है। यहाँ कंडक्टर हैं और यहाँ के ड्राइवर हैं, तमाम पैसेंजर हैं जो यात्रा कर रहे हैं, लंबे यात्रा कर रहे हैं। देख सकते हैं यहाँ पर तमाम लोग हैं जो यात्रा कर रहे हैं। ये गाड़ी से पूछ लेंगे, जो कंडक्टर ड्राइवर हैं इनसे बातचीत करेंगे। जो सरकार का जो फैसला आया है उस फैसले का सारे लोगों ने स्वागत किया है। आ, कहाँ जाएगी?
कानपुर जा रहे हैं।
अच्छा, जो ये फैसला जो आया है आज सरकार का कि रात्रि 12 बजे के बाद जो रोडवेज बसें नहीं चलेंगी, क्या मानते हैं इसको?
हाँ। सही है वो, क्योंकि कोहरा बहुत अधिक पड़ रहा है, दस कदम और पंद्रह कदम से ज़्यादा नहीं दिख रहा है, उसके लिए दिक्कत होती है। अब अपनी ज़िंदगी भी देखनी है और सवारियों की ज़िंदगी भी देखनी है, तो हिसाब से सही फैसला है वो तो।
क्या मानते हैं भाई साहब इसको आप?
बिल्कुल सही फैसला है सरकार का, क्योंकि रात में हादसे भी हो जाते हैं, कोहरा भी ज़्यादा आ रहा है, परेशानी तो होती है, ड्राइवर को भी परेशानी होती है, हम लोग भी चल रहे हैं रात में तो हम लोगों को भी परेशानी।
हाँ, सरकार का जो फैसला है वो सही आया है और कोहरे की वजह से चालक को यात्रियों को दिक्कत होती है, इस कारण से बारह बजे के बाद गाड़ी रुकनी चाहिए।
देख सकते हैं कि रात्रि के 12 बजने वाले हैं। झांसी के बस स्टैंड पर ये रोडवेज बस है जो खड़ी है, कुछ लोग ऐसे पैसेंजर यहाँ पर बैठे हुए हैं जो कानपुर के लिए जो यात्रा कर रहे हैं। लेकिन यहाँ ड्राइवर, कंडक्टर, यहाँ का पूरा स्टाफ का कहना है कि सरकार का फैसला जो ठीक आया, अच्छा आया है, इससे तमाम हादसे बचेंगे। अब देखना है कि सरकार के फैसले को ये ड्राइवर से कंडक्टर कितना अमल करते हैं और तमाम जो हादसे हो रहे हैं उन पर कितना रोकथाम होता है। कैमरा पर्सन विवेक के साथ ऐसे झा, BHARat SAMACHar, झांसी। UTTAR PRADESH सरकार का एक अच्छा फैसला जो आया है कि यहाँ के रोडवेज बसें, सरकारी बसें हैं जो रात्रि 12 बजे के बाद नहीं चलेंगी, ना ही कोई टिकट दिया जाएगा, ना ही कोई ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा। हमारे साथ वरिष्ठ लिपिक हैं, इनसे पूछेंगे इनके पास जो आदेश आया है कि नहीं। क्या नाम भैया?
राजेंद्र यादव।
यादव जी, ये क्या आदेश नया आया है?
जी, नए आदेश जी आया कि क्या जो कोहरे के कारण जो बसें एक्सीडेंट वैक्सीडेंट हो जाते हैं उनके बचाव के लिए ये आदेश दिया है श्री एम डी साहब ने।
क्या मानते हैं इस फैसले?
बहुत अच्छा फैसला है ये कि प्रचालक भी, स्टाफ भी अपने सब सुरक्षित रहेगा, यात्री सुरक्षित रहेंगे। यात्रियों से पहले ही कह दिया जाएगा कि अगर कोहरा होगा तो जाएगा, नहीं होगा तो जाएगी, और कोहरा नहीं होगा तो अपने गंतव्य स्थान तक जाएगी गाड़ी।
देख सकते हैं कि वरिष्ठ लिपिक हैं, इनका कहना है कि कोहरे के अगर कोहरा है तो गाड़ी नहीं जाएगी। इनका कहना है कि यहाँ के जो ड्राइवर हैं, कंडक्टर को सभी को चेतावनी दी गई है। जो सरकार का फैसला है बहुत अच्छा फैसला माना जा रहा है। कहीं ना कहीं यात्रियों के लिए अच्छी है, सुविधा है। कहीं कहीं तमाम जो घटनाएं हो जाती कोहरे के वजह से, वो घटनाएं बचेंगी। कैमरा पर्सन विवेक के साथ ऐसा झा, BHARat Samachar, झांसी।